बच्चा पार्टी, कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं सारे बच्चे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और भले चंगे होंगे। तो बच्चा सबसे पहले सभी बच्चों का स्वागत है एग्जामपुर के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर आपके अपने प्यारे से परिवार एग्जामपुर में। मैं ब्रजेंद्र सिंह डेली आपको रीजनिंग पढ़ाता हूं। तो सभी बच्चों को जय हिंद, जय भारत, जय एग्जामपुर। तो बच्चा आज के सेशन में हम करेंगे कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, ओल्ड पेपर के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। तो बच्चा स्टार्ट करते हैं जल्दी से, बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। तो बच्चा अब कुछ बच्चे ये कहेंगे सर चैप्टर वाइज, तो बच्चा ध्यान रखना चैप्टर वाइज मैं ऑलरेडी पढ़ाता हूं और पढ़ा चुका हूं बहुत सारे चैप्टर, प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना। कहां जाके चेक करना है? प्लेलिस्ट में। तो बच्चा सेशन को स्टार्ट करते हैं। सभी को राम राम, राधे राधे, सभी को आदाब, सभी को सलाम। तो बच्चा आज करना है धमाकेदार सेशन, सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस और कोई चैटिंग नहीं करेगा, फालतू की चैटिंग में बात नहीं करना है। हाँ जी भैया, सभी को राम राम, राधे राधे, गुड आप सभी को भैया राम राम। अब देखो बच्चा मैंने क्या कहा, जो मैं कह रहा हूं उस पर फोकस करो, चैटिंग छोड़ के आपको अभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। सारे क्वेश्चंस जो मैं कराऊंगा सभी को अटेम्प्ट करना है और जब क्लास खत्म हो जाएगी तो आपको कमेंट करके बताना है कि आप 25 में से कितने क्वेश्चन खुद से सही करे हो। तो ये बात ध्यान रखना। और तेजी से चलेंगे, ऐसे लेकर चलेंगे जैसे कि हम पेपर में बैठे हैं। तो बच्चा जैसे पेपर में होता है उसी प्रकार से करेंगे। हाँ जी भैया जी, चलो सभी को भैया राम राम, राम राम, राधे राधे सभी को भैया। तो अब करें स्टार्ट, रेडी हो सभी बच्चे? और ध्यान रखना क्लास के एंड में आपको कमेंट करके बताना है कि आपने कितना स्कोर किया। तो बच्चा आप जल्दी से स्टार्ट करते हैं। और सभी बच्चे इस बात को सुन लें कि भैया आप एग्जामपुर की ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड कर लो, क्योंकि बच्चा सभी बच्चे डाउनलोड कर लो इसको, तो क्योंकि इसके बेनिफिट क्या क्या है मैं आपको बता देता हूं। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के, एक तो भैया आपको फ्री पीडीएफ मिलती है, ठीक है। आपने कोर्स परचेज किया नहीं किया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको पीडीएफ मिल जाएंगी, फ्री पीडीएफ। क्या लिखा है? Free PDF. तो बच्चा इसको डाउनलोड करो एग्जामपुर की ऑफिशियल ऐप को, आपको करंट अफेयर्स मिलता है, फ्री क्विज मिलती है, ठीक है, और भैया मॉक टेस्ट भी मिल जाते हैं। तो बच्चा ध्यान रखना यहां पे कुछ चीजें आपके लिए फ्री हैं, कुछ चीजें पेड भी होती हैं, तो आप फ्री वाली चीजों का बेनिफिट ले सकते हो, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब दें कि क्या आंसर आना चाहिए इस क्वेश्चन का। जल्दी से जल्दी से जवाब देना हो बच्चा, थोड़ा तेजी से चलेंगे, मैंने पहले कहा थोड़ा तेजी, जैसे पेपर चल रहा हो, जैसे क्या चल रहा हो, पेपर चल रहा हो, उस प्रकार करेंगे। तो बच्चा म्यांमार कयात पाकिस्तान क्या आना चाहिए? अब ये म्यांमार से कयात ये है क्या बच्चा? ये म्यांमार की करेंसी होती है।
जैसे करेंसी होती है ना डॉलर रुपीज, वैसी म्यांमार की करेंसी क्या है? कयात। तो भैया ये हुई इसकी करेंसी। तो पाकिस्तान की करेंसी क्या है? तो अब आपको पाकिस्तान की करेंसी पता होनी चाहिए। पाकिस्तान की करेंसी क्या है? रुपी। समझ गए? तो आंसर हुआ फर्स्ट। ओके, काफी सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं बच्चा, लेकिन ध्यान रखना मैं बार बार कह रहा हूं, ऐसे क्वेश्चन में नॉलेज की जरूरत होती है। ऐसे क्वेश्चन में किसकी जरूरत होती है? नॉलेज की। ओके बच्चा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चलो जल्दी जल्दी करेंगे, मैं कमेंट कम पढ़ूंगा, जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है। अगला सवाल, क्योंकि बेटा ये पेपर की तरह लेके चलो। अगला सवाल है बच्चा मिसिंग नंबर का, जल्दी से निपटाओ। क्या लॉजिक आना चाहिए? पांच पंद्रह छह। देखते हैं कौन बच्चा सबसे पहले बताएगा। क्या लॉजिक है बच्चा? फाइव सेवन या थर्टी फाइव कर दें क्या बच्चा? मुझे तो लॉजिक नजर आ गया। इतना समय काफी होता है अगर आप इंटेलिजेंट हो, आप अगर आप डेली प्रैक्टिस करते हो, ध्यान रखना, अगर आप इंटेलिजेंट हो, डेली प्रैक्टिस करते हो, तो ये बच्चों वाले सवाल हैं। अगर मैं इसको देखूं तो मैं अगर मैं पांच का स्क्वायर कर दूं प्लस सात कर दूं तो बत्तीस आ रहा है, सोच के देखो आ रहा है। पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस प्लस पांच करूंगा तो दो सौ तीस आ रहा है, तो छह का स्क्वायर छत्तीस। अब छत्तीस में क्या ऐड करूं कि बयालीस आ जाए, तो छह ऐड करने पे आ जाएगा। अगर छत्तीस में बच्चा मैं छह ऐड करता हूं, छह का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस और छह बयालीस, तो बच्चा fourth, four is the right. बच्चा तुक्का ना मारो, मैं बार बार कह रहा हूं तुक्का ना मारो, पढ़ाई करो सीरियसली। ये मान लो एक तरह से आपका टेस्ट है पच्चीस क्वेश्चन का, तो बच्चा सीरियसली इसको अटेम्प्ट करो, मजाक ना करो। तो आंसर क्या आएगा बच्चा? Six, six is the right answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है बच्चा आपका सीटिंग अरेंजमेंट का। अगला क्वेश्चन किसका है? सीटिंग अरेंजमेंट का। तो बच्चा देखो इसमें क्या चल रहा है, देखते हैं इसमें क्या चल रहा है। तो भैया यहां पे कहा आठ दोस्त हैं, A B C D E F G और H, A B C D E F G और एच, ठीक है। दोपहर के भोजन के लिए एक गोल मेज के चारों ओर एक दूसरे के साथ बैठे हैं। अब बच्चा देखो इसको मैं साथ के साथ कराऊंगा, आप भी करो, मैं साथ के साथ कराऊंगा। बच्चा यहां पे मैंने आपको एक बात कही है कि जो सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन आता है इसमें केवल लेफ्ट और राइट को ध्यान रखना होता है, केवल और केवल लेफ्ट और राइट का ध्यान रखना, बाकी सवाल में कुछ नहीं होता। पढ़ते जाओ करते जाओ, बस पढ़ना ध्यान से है, ये ध्यान रखना। तो भैया देखो इन्होंने कहा कितने दोस्त हैं, आठ दोस्त हैं, तो सब बैठा दिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ बैठा दिए। दोपहर के भोजन के लिए बैठे हैं और मेज, गोलाकार मेज के चारों ओर बैठे हैं और एक दूसरे की तरफ मुंह करके बैठे हैं, तो इनका चेहरा जो है एक दूसरे की ओर है, इस प्रकार एक दूसरे की ओर चेहरा करके बैठे हैं। बच्चा देखो इन क्वेश्चन में थोड़ा सा समय लगता है, ठीक है। अब देखो, अब इन्होंने कहा जो ए है, ए, ये जो ए है, ए, ए एफ के सामने है, ओके, ए क्या है, एफ के सामने। अगर मान लो मैंने यहां ए ले लिया तो ए के सामने कौन है बच्चा, एफ। तो जो ए है वो एफ के सामने है, तो ए एफ के सामने है और बी के दाएं तीसरे स्थान पर है, जो ए है एफ के तो सामने है, तो मान लो यहां पे ए है, ये मैंने माना है कि यहां पे ए है, तो ए के सामने कौन होगा? एफ। और जो ए है ये बच्चा बी के दाएं तीसरे स्थान पर है, तो बच्चा यहां पे ध्यान रखना, राइट का मतलब क्या होता है? एंटी क्लॉकवाइज। राइट का मतलब क्या होता है? एंटी क्लॉकवाइज, और लेफ्ट का मतलब होता है क्लॉकवाइज। तो अब आपको बी के दाएं तीसरे स्थान पे ए है, तो बेटा बी को यहां ले लूंगा और बी के दाएं तीसरा स्थान एक दो तीन, तो बी का दाएं, दाएं का मतलब क्या है? दाएं मतलब राइट, राइट का मतलब क्या है? एंटी क्लॉकवाइज, तो बी से एंटी क्लॉकवाइज चलो एक दो तीन, तो बी के दाएं तीसरे स्थान पर है, हो गया। आगे जो जी है, जी, ये जो जी है एफ और डी के बीच में है, तो एफ और डी के बीच में जी है, तो बेटा एफ यहां है तो यहां कौन आ जाएगा? डी, और एफ और डी के बीच में कौन आ जाएगा? जी आ जाएगा, क्योंकि यहां तो आ नहीं सकता था, एफ और डी तो बीच में बी आता, एफ और डी के बीच में कौन आया? जी। एच, एच डी के बाएं ओर है, जो एच है डी के बाएं, अब बाएं मतलब लेफ्ट, लेफ्ट का मतलब क्लॉकवाइज, तो एच जो है डी के क्लॉकवाइज में है, तो ऐसे करके यहां एच आ जाएगा। यहां कौन आ गया? एच, क्योंकि बच्चा जो एच है वो डी के बाएं यानी क्लॉकवाइज जाना है, आ गया। आगे देखते हैं ई, जो ई है बच्चा ई सी और ए के बीच में, तो सी और ए के बीच में, तो ये ए है तो यहां आ गया सी, सी और ए के बीच में कौन आ गया? ई, बन गया, खत्म। अब सवाल क्या पूछा है? सी के दाएं, दाएं मतलब राइट, तीसरे स्थान पर कौन बैठा है? तो सी के दाएं, दाएं मतलब क्लॉकवाइज, एक, ओ सॉरी दाएं, दाएं का मतलब एंटी क्लॉकवाइज जाना है, तो सी के दाएं यानी एक दो तीन, क्या आएगा? एच, यानी fourth is the right answer. Okay, बहुत सारे बच्चों ने जवाब दे दिया, लेकिन बच्चा मैं कहूंगा जल्दी जल्दी करो, बहुत से सारे उल्टा सीधा आंसर देते रहते हैं। तो भैया देखो, मैंने अब मैं आपको पढ़ा नहीं रहा हूं, मैं पेपर सॉल्व करा रहा हूं, तो मैं आपको सिर्फ सॉल्व करके दिखा रहा हूं। अगर आपको कॉन्सेप्ट पढ़ना है तो प्लेलिस्ट में जाओ, प्लेलिस्ट में जाके देखोगे मैंने चैप्टर वाइज पढ़ा रखा है, प्लेलिस्ट में जाके देखोगे तो मैंने चैप्टर वाइज पढ़ा रखा है। तो एट प्रेजेंट बच्चा मैं पढ़ा नहीं रहा हूं, मैं आपको एक एज अ पेपर सॉल्व करा रहा हूं कि हम जैसे पेपर में बैठे हैं। तो भैया आंसर आया एच। अगला सवाल करो, ओहो ये तो मैथमेटिकल ऑपरेशन का है, ये तो बच्चा मैथमेटिकल ऑपरेशन का क्वेश्चन हो गया। तो जल्दी से करो और बच्चा जवाब दो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। अब आपको देखना है कि कौन से सिंबल्स को बदला जाए कि आंसर आ जाए। तो भैया किसको बदला जाए, सोचो सोचो सोचो। यहां पे मैंने ट्रिक्स बताई है, क्लास के अंदर ट्रिक्स बता रखी है। जब मैंने चैप्टर वाइज पढ़ाया था तो मैंने इसमें ट्रिक्स बताई थी कि कैसे सोचना चाहिए। बच्चा फोर्थ वाले को बदल के देखो, फोर्थ वाले को, तो यहां पे दिया है बाईस ग्यारह, ठीक है, बाईस दो तीन इक्वल क्या आना चाहिए, पैंतालीस आना चाहिए। अगर बच्चा मैं डिवाइड और प्लस और डिवाइड को बदलूं, यानी ये जो डिवाइड है ये यहां आ जाएगा, ये प्लस यहां आ जाएगा, तो भैया यहां पे आ गया आपका डिवाइड। मैंने यहां क्यों लिया, क्योंकि ये सीधे सीधे दो बार भाग जा रहा है। भैया यहां पे मल्टीप्लाई रहेगा, यहां माइनस, यहां क्या हो जाएगा प्लस, हो गया। अब भैया जब इसको भाग दूंगा दो, सबसे बॉड मास यूज होता है, यहां पे क्या यूज होता है बच्चा, बॉड मास।
बॉड मास में सबसे पहले डिवाइड किया जाता है, डिवाइड कर दिया दो इंटू माइनस ये हो गया। अब भैया गुणा करोगे, दूसरे नंबर पे क्या होता है, गुणा होता है, तो भैया ये आ गया चौवालीस माइनस दो प्लस तीन, तो भैया अब ऐड होगा चौवालीस और तीन सैंतालीस, और सैंतालीस में जब दो जाएगा तो बच्चा पैंतालीस, तो मतलब डी ऑप्शन एकदम सही आंसर है, डी ऑप्शन, डी ऑप्शन। बच्चा ये कैसे चालाकी करनी है ये मैंने क्लासेस में बता रखा है, तो प्लेलिस्ट में जाके आपको पढ़ना पड़ेगा। अगला सवाल, अगला सवाल क्या है बच्चा, ये है एनालॉजी का। अगला क्वेश्चन आपका किसका है बच्चा, ये है एनालॉजी का प्रश्न। एनालॉजी, लार्वा, किट, मेमना। अब आपको नॉलेज होनी चाहिए, लार्वा इंसेक्ट, तो मेमना किसमें आएगा ये अब आपको बताना है। तो भैया लार्वा, लार्वा से बच्चा जैसे किसी चीज की सिचुएशन होती है, ठीक है, जैसे पहले एक बच्चा होता है, फिर धीरे धीरे एक छोटा सा बच्चा बड़ा होता है, ठीक है, जवान होता है, फिर आदमी बनता है, आदमी के बाद बुढ़ा होता है, बुढ़े के बाद मर जाता है। तो वैसा किट बनने से पहले किस अवस्था को हम कहते हैं लार्वा। तो लार्वा से क्या बनता है, किट बनता है। लार्वा से क्या बनता है, किट। तो भैया लार्वा से बनता है किट, क्योंकि किट बनने से पहले की अवस्था को हम कहते हैं लार्वा। वैसी मेमना, मेमना के बाद क्या बनता है, शीप, लॉइन, रिमाइंडर, चाइल्ड। तो बच्चा क्या आना चाहिए, भेड़। क्या बनेगा मेमना बड़े होके क्या बनेगा, तो भेड़ से पहले की अवस्था को, भेड़ बनने से पहले की अवस्था को कहते हैं मेमना। तो भैया आंसर क्या आएगा, भेड़। तो मेमना बाद में क्या बन जाएगा, भेड़ बन जाएगा। तो भैया आंसर आएगा भेड़। तो अगला सवाल, अगला सवाल, ओहो बच्चा फिर से मैं आपको एक बार अनाउंस कर देता हूं सभी बच्चों को, क्योंकि कुछ बच्चे नए नए जुड़ते जाते हैं बार बार, हर 10 से 15 मिनट में नए बच्चे जुड़ते हैं। तो बच्चा ध्यान रखना, आप सभी बच्चों को कहूंगा सभी बच्चे एग्जामपुर की ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड कर लो, क्योंकि बच्चा अगर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो तो आपको पीडीएफ फ्री में मिलती है, फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ मिलती है, और बच्चा आपको फ्री में क्विजेस भी मिलती है। फ्री में क्या मिलती है, क्विज। तो बेटा ये दोनों चीजें आपको फ्री मिलती हैं। तो सभी बच्चे एग्जामपुर की ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड करो और ये जो फ्री की चीजें इनका फायदा उठाओ, ठीक है। अब बच्चा अगला सवाल, Question number six, question number six क्या कहता है बेटा, ये है एनालॉजी, पर एनालॉजी क्या है, एबीसीडी वाली, एबीसीडी वाली एनालॉजी है। चलो जल्दी से करते हैं, एबीसीडी वाली एनालॉजी है, जल्दी से करते हैं। अब भैया यहां लॉजिक क्या है, रैंक लिखो, इसकी एक होती है, इसकी तीन होती है, इसकी सात, इसकी चार है, छह है, है चार है, डी एफ डी। तो भैया डी एफ डी, तो भैया क्या हो रहा है, अगर हम यहां देखें, इससे इसको देखें तो बच्चा प्लस थ्री हो रहा है, इससे अगर हम अब इससे इसको देखें तो भी प्लस थ्री हो रहा है, लेकिन यहां पे माइनस थ्री हो रहा है। इसमें क्या हो रहा है बच्चा, माइनस थ्री, इसमें माइनस थ्री हो रहा है, plus three plus three minus three. चलो हो सकता है यही लॉजिक हो कि plus three plus three minus three, तो सेम काम यहां करके देखेंगे। इसमें बच्चा क्या करना है, प्लस थ्री, तो तीन और तीन छह यानी एफ, फिर से बच्चा प्लस थ्री करना है तो नौ और तीन बारह यानी एल, फिर इसमें बेटा माइनस थ्री करना, इक्कीस में से तीन गया अट्ठारह, एफ एल आर, तो बेटा आंसर है एफ एल आर, इसका मतलब second is the right answer, F L R. समझ गए भैया?
ओके, तो काफी सारे बच्चे तो मुझसे पहले पहले आंसर दे रहे हैं, कोई बात नहीं बच्चा, मैं भी जल्दी जल्दी कर रहा हूं, आप भी करो जल्दी जल्दी। तो भैया आंसर आया एफ एल आर। तो भैया क्या हुआ था फिर से समझ लो एक बार, इसमें प्लस थ्री, इसमें प्लस थ्री, इसमें माइनस थ्री, समझे इस बात को, plus three plus three minus three. अगला सवाल, अगला सवाल है बच्चा कोडिंग डिकोडिंग का। तो जल्दी जल्दी करना है हमको, जल्दी जल्दी। कोडिंग डिकोडिंग का हमें दिया है अनहैप्पी, ओके अनहैप्पी, अनहैप्पी का कोड क्या दिया है? अनहैप्पी का कोड आपको दे रखा है बच्चा P P Y A H N U. बेटा ये तो इंटरचेंज हो रहा है, पोजीशन का क्या हो रहा है? इंटरचेंज। अगर आप ध्यान से देखो पोजीशन का केवल इंटरचेंज हुआ है, पोजीशन को केवल इन्होंने क्या कर रखा है? इंटरचेंज कर रखा है। तो भैया एक बार देखो कैसे इंटरचेंज किया है, ध्यान से देखो कैसे। अगर बच्चा, अगर आप देखो यहाँ पे पोजीशन को इंटरचेंज कैसे किया गया है, तो देखो एक ही जगह पे तो ए नजर आ रहा है। अगर आप देखो इन तीनों को उठा के इधर लाओ, यू एन एच, तो इसको इधर ले गए, इसको इधर ले गए, इसको इधर ले गए। अब इन तीनों को उठा के इधर ले आओ, पी पी वाई, तो ये इधर, ये इधर, ये इधर हो गया। तो बच्चा इसको उठा के इधर लाए, इसको उठा के इधर, ये अपनी जगह पे है। हमसे किसका पूछा है? एफ ए फालेसी, पता नहीं क्या है ये फालेसी। तो एल की जगह पे क्या लिख देंगे? एल। अब भैया अब मुझको क्या करना है, मैं इन तीनों को उठा के इधर लिखूंगा एफ ए एल, यानी इन तीनों को इधर लाया तो इधर ये ऐसे आएंगे एल ए एफ आ जाएगा। अब भैया इन तीनों को उठा के, ये जो तीन है इनको उठा के इधर लाऊंगा ए सी वाई, अब इसको इधर, इसको इधर, इसको इधर, तो वाई सी ए। क्या ये ऑप्शन में है? Y C A double L A F, यानी second option is the right answer. तो क्वेश्चन नंबर सेवंथ का, हाँ कुछ गलत तो नहीं किया हम लोगों ने। अब बच्चा यहां देखो Y C A double L A F, तो Y C A, Y C A double F double L A F, okay okay बच्चा हो गया। तो भैया ये क्या हो गया हमारा आंसर हो गया, एकदम सही है ना बच्चा, कोई गड़बड़ तो नहीं। ए सी वाई, वाई सी ए, ठीक है, Y C A double L A F. चलो अगला सवाल करते हैं, अगला सवाल करते हैं। अब बच्चा ये है एम्बेडेड फिगर का। एम्बेडेड फिगर में बच्चा पार्टी क्या होता है जरा देखो। अब आपको बस ये देखना है कि ये चित्र किसके अंदर छिपा हुआ है। तो बच्चा ये वाला चित्र किसके अंदर छिपा हुआ है, ये वाला चित्र, तो आपको जरा देखना है और बताना है कि ये जो चित्र है ये किसके अंदर छिपा हुआ है। करो भैया जल्दी से, दस सेकंड तुमको दे रहा हूं, जल्दी से करो, दस सेकंड तुमको दे रहा हूं, जल्दी से करो।
हाँ जी सेकंड, एकदम सही जवाब, सेकंड ऑप्शन। भैया देखो ये रहा सेकंड, जो बच्चों का जवाब आ रहा है एकदम सही आ रहा है, ये रहा। तो ये वाला चित्र ये रहा। तो भैया बहुत समय दे दिया इसको, इतना समय तो काफी होता है। अगला सवाल, अगला सवाल है बच्चा रोटेशन का। अब इनको क्या करना है, रोटेट करना है। देखो अगर आपने कल की क्लास, तो चलो बच्चा इसको करते हैं हम जल्दी से। बच्चा देखो इसमें ये लॉलीपॉप को देखो, ये ऐसे है, फिर ऐसे हुई, फिर ऐसे हुई, फिर ऐसे हुई, तो अब नीचे आ जाएगी। तो अब आपने क्या देखा होगा, ये हर बार 45 डिग्री घूम रही है। पहले ये ऐसे थी, ऐसे है, इस वाली फिगर में ऐसे हो गई, इस वाली फिगर में देखो, इस वाली फिगर में ऐसे हो गई, इस वाली फिगर में इधर हो गई। तो अब कहां आनी चाहिए, अब नीचे आनी चाहिए ना। अब कहां आएगी, अब नीचे की तरफ आएगी। तो नीचे की तरफ किसमें दिया है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें फोर्थ ऑप्शन। तो आंसर क्या होगा, फोर्थ। क्लियर है बच्चा? केवल इसका रोटेशन देखो, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। अगला सवाल बच्चा, ये बच्चों वाले सवाल है तो इनमें हम समय ज्यादा नहीं गवाएंगे। अब करो बच्चा इस क्वेश्चन को, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आना है। और बातचीत नहीं करनी है, जल्दी जल्दी बस सवालों को करते जाओ, कहते हैं जल्दी जल्दी बस करते जाओ। आठ नौ सत्रह चौवालीस, आठ नौ सत्रह चौवालीस, सोचो जल्दी से सोचो, दस से पंद्रह सेकंड दे रहा हूं, जल्दी से सोचो। आसान आसान सवाल है, टफ भी तो नहीं है, आसान आसान सवाल है। एक होता है कि टफ क्वेश्चन हो, क्वेश्चन ही आसान आसान है। बच्चा अगर आप देखोगे अब ध्यान से, यहां पे अंतर एक का है, यहां पे अंतर आठ का है, यहां पे अंतर सत्ताईस का है, तो अगला किसका होना चाहिए? तो बच्चा ध्यान से देखो ना चीज को, चीज को ध्यान से देखो, समझ में आएगा, ध्यान से देखो, ठीक है भैया। एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, तो अगला क्या आना चाहिए, चार का क्यूब, तो यहां पे अंतर होगा चौसठ का, तो छह और चार और चार आठ, छह चार दस, एक सौ आठ, एक सौ आठ is the right answer. Second, तो बच्चा देखो सीरीज मैंने ऐसे सभी क्वेश्चन क्लास में करा रखे हैं, तो अब देखो ओल्ड पेपर में भी ऐसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं। मैंने कहा था ना जब क्लासेस में पढ़ाया था कि बच्चा जैसे क्वेश्चन क्लासेस में कराए जा रहे हैं वैसे ओल्ड पेपर में मिलते हैं, कहा था आपको, तो अब आप देख सकते हो। अगला सवाल, प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, सभी बच्चे ध्यान से देखें, प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, असंगत बताना है। असंगत कौन सा, असंगत का मतलब होता है डिफरेंट कौन सा है। तो बच्चा जल्दी से बताओ इसमें डिफरेंट कौन सा है, जल्दी से बिना देरी करे बच्चे जवाब देंगे कि इसमें डिफरेंट कौन सा है। जल्दी से बताएं बच्चा, जल्दी से कौन सा डिफरेंट है, सोचो जल्दी से। बच्चा अगर आप समझदार हो तो अभी तक तो देख चुके होगे। देखो अगर मैं बच्चा इन दोनों का सम करूं चार और एक तो क्या निकल के आ रहा है पांच, चार प्लस एक तो क्या निकल के आएगा पांच, सात और एक क्या निकल के आएगा आठ, पांच और चार यहां नहीं आ रहा, तीन और एक चार। तो आप अगर देखोगे, अगर मैं इन दोनों नंबर को ऐड करूं तो ये आ रहा है, इनको ऐड करूं ये आ रहा है, तो इन तीनों के अंदर सेम हो रहा है, लेकिन ये डिफरेंट है। ये क्या है डिफरेंट, पांच और चार नौ आना चाहिए था, यही हुआ हमारा आंसर कि थर्ड ऑप्शन इज डिफरेंट. क्यों? क्योंकि इनमें देखो चार और एक पांच, सात और एक आठ, तीन और एक चार, लेकिन इसमें ऐसा नहीं हुआ तो यही डिफरेंट हो गया। समझ गए बच्चा कैसे डिफरेंट है। अगला सवाल, अगला सवाल है बच्चा ये अल्फाबेट की सीरीज, और अल्फाबेट की सीरीज बहुत आसान होती है, आपको बहुत बार बता चुका हूं कि अल्फाबेट की सीरीज में कुछ नहीं होता, केवल और केवल लेटर की रैंक लिखो, केवल और केवल लेटर की रैंक लिखो। तो यहीं पर कर दें, थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूं, करो करो करो, तुम लोग करो, तुम लोग करते चलो, मैं तो थोड़ा सा भी जूम और करेगा क्योंकि मुझे जगह ज्यादा चाहिए ना समझाने के लिए। चलो अब भैया यहां पे अगर लेटर की रैंक लिखता हूं तो मैंने कहा था सबसे पहले ये चेक करो जब पढ़ाया था कि ये साथ वाले हैं या अलग अलग है। तो इसकी रैंक होती है चौदह, इसकी रैंक होती है चौदह, इसकी रैंक होती है नौ और इसकी होती है चौबीस। क्या ये तीनों साथ वाले हैं? नहीं। तो अब सबसे पहले सबका पहला लेटर देखो, ये चौदह है, ये बारह, सबका पहला लेटर चौदह बारह दस आठ, तो चौदह से बारह, बारह से दस, दस से आठ, तो आठ से अब आएगा छह, छह पे होता है एफ। अब दूसरा देखो, इसकी नौ है, अब दूसरा लेटर देखेंगे दूसरा, अब दूसरा लेटर देखोगे तो इसकी रैंक नौ है, तो ये क्या है ग्यारह, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और दो पंद्रह, तो भैया पंद्रह और दो सत्रह होता है, सत्रह पे क्या आता है Q, F Q, F Q बेटा दो तीन के अंदर है। अगला चेक करो, चौबीस है, चौबीस से बच्चा क्या आ रहा है, अगर आप ध्यान से देखोगे अब चौबीस से क्या आ रहा है, ये चौबीस है, चौबीस, तो चौबीस से क्या आ रहा है बाईस, तो दो माइनस हो रहा है, बाईस से क्या आ रहा है बीस, बीस से क्या आ रहा है अठारह, अठारह में से दो गया सोलह यानी पी, तो F P F Q P, F Q P यानी fourth option, fourth option is the right answer. तो बेटा क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर आया फोर्थ। ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल देखते हैं। ओ माय गॉड, चाला पाट गया बच्चा, ये फिर से आपके लिए क्वेश्चन आया किसका बच्चा, ये क्वेश्चन आपको बहुत ध्यान से पढ़ना होगा, पढ़ो और करो। चलो साथ में पढ़ते हैं। इसको कहते हैं बेटा कंपैरिजन, तुलना करना, चीजों की तुलना करना, रैंकिंग का पोर्शन माना जाता है। ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, डरना नहीं है, बस पढ़ते जाओ करते जाओ हो जाएगा, पढ़ते जाओ करते जाओ हो जाएगा, डरने का नहीं, ये बात ध्यान रखना, बस पढ़ते जाओ और करते जाओ। और मैंने क्या कहा, डरने का नहीं, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। चलो बच्चा पढ़ते हैं और करते हैं। हमसे कहा जे के एल एम एन ओ और छह शिक्षक हैं, छह शिक्षक हैं, प्रत्येक शिक्षक हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, कला में एक विषय पढ़ाता है। मतलब छह शिक्षक हैं, छह सब्जेक्ट हैं, छह टीचर छह सब्जेक्ट, हर टीचर अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाता है। अब कहा जरूरी नहीं कि इसी क्रम में पढ़ाते हो, प्रत्येक शिक्षक सोमवार से शनिवार तक केवल एक ही दिन पढ़ाता है। तो बेटा सोमवार से शनिवार तक टीचर पढ़ाते हैं, सोमवार से शनिवार। तो भैया सोमवार से स्टार्ट किया ना मंडे, तो चलो जैसे हम मान लेते हैं इधर दिया मंडे, मंडे के बाद आपका हुआ ट्यूसडे, ट्यूसडे के बाद हुआ वेडनेसडे, वेडनेसडे के बाद थर्सडे, थर्सडे के बाद फ्राइडे, फ्राइडे के बाद बच्चा सैटरडे, और बस यही पढ़ाता ना मंडे से। प्रत्येक शिक्षक सोमवार से शनिवार, तो मंडे से सैटरडे तक पढ़ाता है। अब बच्चा यहां पे ले लेंगे टीचर और इधर ले लेंगे उसका सब्जेक्ट, टीचर और सब्जेक्ट, यही तो फिल करना है मुझे। तो इधर ले लेंगे टीचर और इधर ले लेंगे बच्चा सब्जेक्ट। तो देखेंगे मंडे को कौन पढ़ाता है, ट्यूसडे को कौन पढ़ाता है, ये अब हमको चेक करना है। करें बच्चा जी स्टार्ट? तो भैया चलो स्टार्ट करते हैं। अब पढ़ते जाओ। अब इन्होंने कहा जे, शुरुआत करा जे से, जे से जानकारी की शुरुआत करी। जे शनिवार को कला पढ़ाता है, इंग्लिश में पढ़ना चाहो इंग्लिश में पढ़ दे तो J, J teach art on Saturday. तो यहां पे कौन आएगा? जे, और ये कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा रहा है? आर्ट। बस फिल कर दो, जो वो कहे करते रहो। जे शनिवार को पढ़ाता है और कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाता है? आर्ट। आगे पढ़ते हैं एल, एल जो टीच करता है neither English nor social science but he teach on Thursday. अब इन्होंने कहा ये जो आपका बंदा है एल, ये एल जो है क्या क्या नहीं पढ़ाता, एल क्या क्या नहीं पढ़ाता। तो बच्चा जो इन्होंने कहा एल, ना तो ये अंग्रेजी पढ़ाता ना सोशल साइंस पढ़ाता, तो ना तो ये इंग्लिश पढ़ाता है और ना बच्चा सोशल साइंस पढ़ाता है, ना इंग्लिश पढ़ाता है, ध्यान रखना इंग्लिश नहीं पढ़ाता, सोशल साइंस नहीं पढ़ाता, but he teach on Thursday, लेकिन ये वीरवार को पढ़ाता है। तो भैया यहां पे कौन आ गया? एल, क्योंकि एल भैया इंग्लिश और सोशल साइंस नहीं पढ़ाता लेकिन वीरवार को पढ़ाता है। आगे पढ़ते हैं, Wednesday is reserve for mathematics, बुधवार को गणित पढ़ाया जाता है। तो बुधवार पे क्या लिख दोगे? मैथ। बुधवार पे क्या लिख दोगे? मैथ, क्योंकि बुधवार को गणित पढ़ाया जाता है। फॉर मैथमेटिक हु के टीच, और इसको पढ़ाता कौन है? के। हिंदी में पढ़ लो अगर आपको कंफ्यूजन हो इंग्लिश में। बुधवार का दिन गणित के लिए आरक्षित है जो के पढ़ाता है। तो गणित कौन पढ़ाता है? के पढ़ाता है। तो बच्चे यहां कौन आ गया? के आ गया। आगे O, O teaches science one day before N, तो एन से एक दिन पहले ओ पढ़ाता है। अब देखो एन से अगर मान लो किसी दिन एन पढ़ा रहा है तो एन से एक दिन पहले कौन पढ़ाता है? ओ। तो भैया जो ओ है, ओ ध्यान से सुन लेना, ओ ये जो ओ है ये teach science one day before N, N से एक दिन पहले ओ आता है, मतलब ये दोनों साथ में आएंगे। अगर यहां एन आएगा, एन से एक दिन पहले ओ आएगा, तो ये दोनों साथ में आएंगे। अब साथ में जगह कहां खाली है? यहां तो एक ही जगह खाली है, यहां पे साथ में जगह खाली है, इसका मतलब एन यहां आएगा और एन से एक दिन पहले कौन आएगा? ओ, क्योंकि ये दोनों साथ में आएंगे तो आगे साथ में आगे।
Social science is taught one day before the day on which art taught. जो आर्ट यानी कला पढ़ाया जाता है उससे एक दिन पहले सोशल साइंस पढ़ाई जाती है। जो ये सब्जेक्ट है बच्चा सोशल साइंस, सोशल साइंस ये कब पढ़ाया जाता है? आर्ट से एक दिन पहले। तो आर्ट यहां पे है, तो आर्ट से एक दिन पहले क्या आ जाएगा बच्चा? सोशल साइंस आ जाएगा, सोशल साइंस। तो यहां पे सोशल साइंस आ गया क्योंकि लिखा हुआ है social science is taught one day before the day on which art taught. जिस दिन कला पढ़ाई जाती है, कला से एक दिन पहले सोशल साइंस पढ़ाया जाता है। तो सवाल में पूछा है कि हु टीचेज सोशल साइंस, तो सोशल साइंस कौन पढ़ाता है? तो बच्चा ये अब कौन बचा, कौन बचा? वही सोशल साइंस पढ़ाता है। ओ आ गया, N आ गया, के आ गया, एल आ गया, जे आ गया, कौन बचा? एम। तो बच्चा एम ही पढ़ाएगा ना सोशल साइंस, क्योंकि सब आ चुके थे, यहां पे कौन रह गया था? एम। तो सोशल साइंस कौन पढ़ाता है? एम, यानी बच्चा first is the right answer M. तो एम पढ़ाता है सोशल साइंस। अब आपको सर बाकी तो भर दो, बाकी भर देते हैं। अब बच्चा यहां पे देखो एल के ऊपर इंग्लिश नहीं आएगा, ठीक है। अब हमें जरूरत है सामाजिक विज्ञान कला पढ़ाए जाने वाले दिन से एक दिन पहले पढ़ाया जाता है, एल ना तो ओके। अब बच्चा देखो हमें फिल करने की जरूरत ही नहीं है, हमारा आंसर आ चुका है। एम कौन पढ़ाता है? सोशल साइंस। तो बच्चा हमसे जो सवाल में पूछा गया था उसका आंसर आ चुका है कि सोशल साइंस कौन पढ़ाता है। तो भैया सोशल साइंस पढ़ाता है कौन? एम, ठीक है, क्लियर है बच्चा ये बात। तो सोशल साइंस कौन पढ़ाता है? एम। अगला सवाल, अगला सवाल, ओहो फिर से सीटिंग अरेंजमेंट, ये तो बच्चा बोर कर देंगे आप लोगों को। सीटिंग अरेंजमेंट, सीटिंग अरेंजमेंट, ये तो बच्चों को कर देता है बोर। बच्चे भी कहने लगते हैं गुरुजी सीटिंग अरेंजमेंट ना पढ़ाया करो। चलो कोई बात नहीं, अब आया है तो बेटा करना तो पड़ेगा, समझ लो। मैं मानता हूं कि सीटिंग अरेंजमेंट थोड़ा बोरिंग है, लेकिन बेटा पेपर में आता है तो करना पड़ता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब यहां पे देखो, अब यहां पे क्या होने वाला है, सवाल को पढ़ते हैं। सेवन फ्रेंड्स हैं, आप हिंदी में पढ़ सकते हो। P Q R S T N U are watching a movie in a row. एक रो में बैठ के ये मूवी देख रहे हैं। कितने? सात दोस्त, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात दोस्त एक मूवी देख रहे हैं। S sitting at one of the extreme end, जो एस है किसी एक छोर पे बैठा है, या तो एस इधर आएगा या एस इधर आएगा, किसी एक छोर पर, तो एस या तो इधर या तो एस इधर। फिर Q sit second to the right of S, अब जो क्यू है एस के सेकंड राइट में, अब यहां पर ध्यान रखना राइट इधर की तरफ होता है और बच्चा लेफ्ट इधर की तरफ होता है। मैं आपको बार बार कह रहा हूं कि सीटिंग अरेंजमेंट में लेफ्ट और राइट का ध्यान रखना होता है, सीटिंग अरेंजमेंट में लेफ्ट और राइट का ध्यान रखना होता है, ये ध्यान रखना। अब इन्होंने कहा जो क्यू है, Q, Q sit second to the right of S, यानी एस के सेकंड राइट में क्यू है इधर की तरफ, तो इसका मतलब एस को यहां नहीं ले सकते क्योंकि राइट में जगह ही नहीं है, और राइट में मुझे जगह चाहिए क्यू के लिए, पर एस के राइट में यहां जगह नहीं है तो एस यहां नहीं आएगा, खत्म। तो एस के सेकंड राइट में एक दो, यहां कौन आ गया? क्यू। आगे पढ़ते हैं, P sit between O and Q, अब ओ और क्यू के बीच में पी है, तो बेटा क्यू तो ये रहा, क्यू तो है ये रहा, ओ और क्यू के बीच में, तो ओ और क्यू के बीच में कौन है? P। P sit between O and Q। फिर कहा U, U does not sit any of the extreme end. जो यू है यू, ये अंत पे नहीं आएगा, तो अब यू यहां नहीं आएगा, पता चल गया। यहां कौन नहीं आएगा, यू नहीं आएगा। R sit to the left of T. अब जो आर है वो टी के लेफ्ट में, मान लो टी है तो टी के लेफ्ट में, क्योंकि लेफ्ट इधर है, टी के लेफ्ट में कौन है बच्चा, आर। जो आर है वो टी के लेफ्ट में आएगा, तो बेटा ये दोनों साथ में आएंगे क्योंकि टी के लेफ्ट में आर है, यहां तो एक जगह है तो यहां आएगा टी और टी के लेफ्ट में आएगा आर। अब यू कहां आ जाएगा, यू यहां आ जाएगा, यहां यू आ गया, क्वेश्चन खत्म। पूछा है who sit, who is sitting at the extreme left end, तो एक्सट्रीम लेफ्ट एंड ये है, यहां कौन बैठा है, एस, तो आंसर क्या हुआ, एस, तो बच्चा आंसर हुआ आपका एस, ठीक है, फोर्थ का एस। अगला सवाल, अगला सवाल करते हैं जल्दी से। अब बच्चा देखो, ये देखो यही होता है जब एग्जाम में मान लो 25 क्वेश्चन आए, मान लो, वैसे भैया अलग अलग पेपर में रीजनिंग के अलग अलग क्वेश्चन आते हैं, लेकिन अगर मान लो 25 क्वेश्चन आए तो 25 में से 20 क्वेश्चन तो नॉर्मल होते हैं, 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनमें समय लगता है, थोड़े टफ नहीं होते, समय ज्यादा लगता है, लेकिन 1 से 2 क्वेश्चन ऐसा होता है कि जो टफ होता है। तो बेटा ध्यान रखना, अगर 25 क्वेश्चन आए, 25 में से 19 या 20 क्वेश्चन आपको एकदम आसान मिलेंगे, नॉर्मल मिलेंगे, लेकिन 3 या 4 क्वेश्चन आपको थोड़े बड़े क्वेश्चन मिलेंगे जिनमें पढ़ने क्या ना सॉल्व करने में, पढ़कर सॉल्व करने में थोड़ा समय ज्यादा लगता है, और 1 से 2 क्वेश्चन हमेशा पेपर में टफ आता है। तो बेटा ये पेपर का क्राइटेरिया होता है, ध्यान रखिएगा। अब बच्चा इस क्वेश्चन को देखते हैं जल्दी से, यहां पे क्या आंसर आने वाला है। अब हमको दिया 22 से दिया 625, ये कैसे होगा, 22 से 625, तो 13 से आपको बताना है क्या आएगा। तो भैया अगर एक बात सुनो, ये 625 आपको नजर आ रहा है, ये स्क्वायर है, किसका है, 25 का। अगर मैं 22 में 3 ऐड कर लूं, 22 में क्या ऐड कर लूं, 3, तो बेटा ये आएगा 25, 22 और 3 25, 25 का स्क्वायर 625। वैसे 13 में 3 ऐड करूं तो 13 और 3 क्या होता है, 16, 16 का स्क्वायर क्या होता है, 16 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 256। तो बच्चा 256 इज द राइट आंसर. समझ गए इस बात को। तो भैया 13 में 3 जोड़ा, 13 और 3 16, 16 का स्क्वायर 256, 256 इज द राइट आंसर. अगला सवाल, अगला सवाल करो बच्चा, जल्दी जल्दी करना है। अगला सवाल क्या कह रहा है, कौन सा डिफरेंट है, असंगत, आपको बताना है असंगत कौन सा है। तो भैया जल्दी से बताओ असंगत कौन सा, कौवा, गरुड़, शुतुरमुर्ग, उल्लू, कौन सा डिफरेंट है, कौन सा डिफरेंट है? तो बेटा आंसर आएगा ऑस्ट्रिच। नॉलेज होगी तो आंसर लगा दोगे, क्यों? क्योंकि ये उड़ नहीं सकता, ऑस्ट्रिच उड़ नहीं सकता, ये उड़ सकता है, ये उड़ सकता है, ये उड़ सकता है, लेकिन जो ऑस्ट्रिच है ये उड़ नहीं सकता। तो ध्यान रखना, शुतुरमुर्ग उड़ता नहीं, उड़ नहीं पाता। ये क्रो, गरुड़ और बच्चा आउल, ये आपके उड़ सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। समझ गए बच्चा इस बात को? क्लियर है सभी बच्चों को ये बात?
हाँ जी भैया, अच्छा कुछ बच्चे कह रहे हैं सर जी कमेंट देख लो। बेटा कमेंट देखने का समय नहीं है, क्योंकि मैंने कहा एज अ पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं तो जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे। जब एज अ पेपर सॉल्व कर रहे हैं तो जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। चलो बच्चा अगला सवाल करते हैं जल्दी से। प्रश्न नंबर सत्रह क्या कह रहा है? प्रश्न नंबर सत्रह क्या है बच्चा? कोडिंग डिकोडिंग का है, तो जल्दी से निपटाते हैं। तो भैया हमको दिया है स्पेड। अब ये S P A D E spade का कोड आपको दे रखा है 45, कैसे आया होगा? सबसे पहले लेटर की रैंक लिखो, लिखो मेरे साथ साथ करो, उन्नीस सोलह एक चार पांच। क्या इनको ऐड करूं तो आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। इन सभी को ऐड कर लो तो भैया आ रहा है पैंतालीस। आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है ना बच्चा, पक्का आ रहा है। तो अगला हमसे क्या पूछा है? एड, ए, ये पता नहीं क्या लिखा है, इसका बताना है क्या आएगा। तो भैया सबकी रैंक लिखो, ऐड कर दो। अब भैया सबकी रैंक लिखो जल्दी से, इसकी एक दो पंद्रह चार और पांच, इन सबको ऐड कर दो जल्दी से। और बच्चा बताओ क्या आने वाला है, ऐड करके बताओ बच्चा जल्दी से क्या आने वाला है, जल्दी से बता दो बच्चा क्या आने वाला है। सत्ताईस, तो सबको ऐड करेंगे तो क्या आएगा सत्ताईस, क्योंकि बीस और तीन सत्ताईस, सत्ताईस इज द राइट आंसर, ठीक है। अब बच्चा अगला सवाल करते हैं, जल्दी से अगला सवाल करते हैं। अब आपको इनकम्प्लीट फिगर को पूरा करना है, तो ये तो कतई बच्चों वाला सवाल होता है कि भैया जिसकी ड्राइंग अच्छी उसका भी बड़ा नाम है। कल भी बताया था, आज फिर से बताया। भैया ड्राइंग अच्छी होनी चाहिए, थोड़ा सा और जूम कर देता हूं ताकि आपको और अच्छे से दिखाई दे जाए। भैया यहाँ पे ड्राइंग अच्छी होनी चाहिए, ड्राइंग जिसकी ड्राइंग अच्छी उसका भी बड़ा नाम है। तो मतलब ये लाइन ऐसे आएगी, ये ऐसे आएगी, फिर ये वाली लाइन ऐसे आएगी, ये ऐसे आएगी, और यहां पे एक लाइन ऐसे आएगी, ऐसे। इतना तो बनाओ, इतना किसके अंदर दिया है ऐसा चित्र? ऐसा चित्र किसी में नहीं दे रखा। भैया देखो कायदे में देखा जाए तो क्वेश्चन में मिसप्रिंटिंग है, क्योंकि यहां पे ये लाइन आनी चाहिए और ऐसा बेटा किसी में नहीं दिया है, किसी के अंदर ये लाइन नहीं दे रखी ऐसे करके, ये लाइन किसी में नहीं दे रखी, देख रहे हो, और ऐसे लाइन आनी चाहिए क्योंकि जब इधर है तो इधर भी आनी चाहिए। कोई बात नहीं, मिसप्रिंटिंग हो जाती है। चलो अब सोचते हैं, बाकी किसी से डिसाइड करेंगे। अब यहां पे बच्चा ये दो लाइन जा रही है, एक दो, जब ये दो लाइनें पूरी हो जाएंगी, और ऐसे कितनी है बच्चा यहाँ पे तीन लाइन है, एक दो तीन, तो ऐसे दो और ऐसे तीन, ऐसा किसमें है? केवल पहले ऑप्शन में नजर आ रहा है, क्योंकि देखो यहां कितनी लाइन है, एक, यहां कितनी लाइन है, एक, ये है ना, तो एक एक लाइन है, ये तो वैसे ही गलत हो गए दोनों। अब इसमें देखो यहां पे दो लाइन है, कितनी लाइन है, दो लाइन आ रही है, दो लाइन है। अब बच्चा यही, लेकिन ये दो लाइन आगे तक जानी थी, कहां तक जानी थी, एंड तक, यहां तक आनी थी, पर ये एंड तक नहीं है, ये भी गलत, यानी first A is the right answer. Okay, काफी सारे बच्चे कह रहे हैं सर जी वन वन वन, हाँ जी one is the right answer. Okay बच्चा party, one is the right answer. चलो बच्चा अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं जल्दी से, क्योंकि वरना समय हो जाएगा। पेपर फोल्डिंग, भैया देखो सीधे क्वेश्चन दिखाता हूं आपको, पेपर को फोल्ड करना है। तो भैया जब इसको फोल्ड करेंगे तो कौन सा चित्र बनना चाहिए, जल्दी से बताओ। पेपर को ऊपर की तरफ फोल्ड करना है, ये तो आपको समझ में आ गया होगा पेपर को किधर फोल्ड करना है, ऊपर। जब इसको फोल्ड करूंगा तो मेरे ख्याल से ये ऐसे आ जाएगा, ऐसे, और यहां पे ये ऐसे और ऐसे, क्योंकि ये देखो लाइन इधर है, ये ऊपर चली जाएगी, ये इधर है, ये ऊपर चली गई, ये भी ऊपर चली गई, और यहां पे ये आ जाएगा। तो ये वाला चित्र आपका आना चाहिए, ये वाला आएगा। तो ऐसा चित्र किसमें आ रहा है? तो भैया ऐसा चित्र आ रहा है फोर्थ ऑप्शन में। हाँ जी बच्चा, किस ऑप्शन में आ रहा है? फोर्थ ऑप्शन में। तो क्वेश्चन नंबर 19 का बच्चा आंसर क्या हुआ? हाँ जल्दी कमेंट करके बताओ। चलो छोड़ो, क्या कमेंट करके बताओ। Fourth, fourth option is the right answer. समझ में आ गया। अगला सवाल, अगला सवाल देखो, सीरीज का क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ भैया क्या आना चाहिए। सीरीज का क्वेश्चन है, तो सीरीज का क्वेश्चन है तीन सोलह उनतीस बयालीस क्वेश्चन मार्क। करो बच्चा करो, तीन सोलह उनतीस बयालीस क्वेश्चन मार्क। तो भैया क्या लॉजिक लग रहा है, जल्दी से सोचो, बड़ा सिंपल सा है, ध्यान से देखो कि बड़ा सिंपल है, समय नहीं लगना चाहिए, देखते ही समझ में आ रहा है। क्या आ रहा है देखो, प्लस तेरह प्लस तेरह प्लस तेरह, तो यहां भी क्या होना चाहिए बच्चा, प्लस तेरह होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? तो भैया प्लस तेरह प्लस तेरह प्लस तेरह प्लस तेरह, तो भैया बयालीस में तेरह जोड़ोगे तो यहां पांच और बच्चा पचपन आ रहा है, यानी कि पचपन, पचपन यानी first is the right answer. Clear है सभी बच्चों को? क्लियर है? तो भैया पचपन इज द राइट आंसर. अगला सवाल देखो, अगला सवाल क्या है बच्चा, आपको बताना असंगत कौन सा है। तो भैया असंगत देखो, अब ये ओल्ड पेपर के क्वेश्चन है, ये मत कहना सर इतने आसान, कुछ बच्चे कह रहे हैं इजी क्वेश्चन, बच्चा ये मत बोलो कि आसान क्वेश्चन है, बेटा ओल्ड पेपर है तो मैं क्या करूं, अब जो ओल्ड पेपर में आया वही तो करा रहा हूं, तो ओल्ड पेपर में आया हुआ है। अब बच्चा इसमें बताओ कौन सा अलग है जल्दी से। डीईपी, उसके बाद दिया है बी एफ क्यू, यहां दिया जेपीसी, और बच्चा ये दे रखा है एल एच ई दे रखा है। अब आपको देखना है कौन सा असंगत है। तो भैया लेटर की रैंक लिख लो जल्दी से सभी की, ठीक है, लेटर की रैंक लिखो यहां पे चार पांच सोलह, यहां पे दस सोलह तीन, यहां पे आ रहा भैया दो छह सत्रह, यहां पे आ रहा है बारह आठ पांच। भैया सम करके देखो, क्योंकि अक्सर यहां पे सम के ऊपर लॉजिक आता है, तो जल्दी से बच्चा सम करके देखो, जल्दी से सभी बच्चे जल्दी से देखो, जल्दी से क्या आंसर आना चाहिए। तो भैया जल्दी से सम करेंगे सभी बच्चे। हाँ जी भैया बोलो, इसमें क्या आ रहा है? पच्चीस, यहां पे जोड़ो कितना आ रहा है पच्चीस, यहां पे जोड़ो, यहां पे भी कितना आ रहा है पच्चीस, यहां पच्चीस आ रहा है, यहां पे आ रहा है छब्बीस और तीन, ओहो छब्बीस, छब्बीस और तीन, छब्बीस और तीन के, ये तो हुआ छब्बीस, ठीक है, छब्बीस और तीन कितना होता है उनतीस, यहां पे जोड़े तो यहां पे कितना आ रहा है भैया आठ, तो यहां पे भी कितना आएगा, 25 आएगा, 17 और 8 25। यहां पे जोड़ो तो यहां भी कितना आ रहा है 25। तो भैया डिफरेंट कौन सा हुआ, यही वाला डिफरेंट हुआ जेपीसी, तो यही डिफरेंट हुआ ना जेपीसी। तो थर्ड ऑप्शन, क्योंकि इसमें 29 आ रहा है, बाकी सब में क्या आ रहा है 25 25 आ रहा है, और जेपीसी में 29 आ रहा है, तो 26 और 3 29, ठीक है। तो भैया आंसर क्या हुआ, थर्ड ऑप्शन। अगला सवाल करें बच्चा जल्दी से, समय होने वाला है क्लास का, जल्दी जल्दी करते हैं। तो भैया अब ये वाला क्वेश्चन पूछा, इस वाले क्वेश्चन में आपको मिरर इमेज बनानी है। क्या बनानी है, मिरर इमेज। बनाओ भैया मिरर इमेज, जल्दी से बना दो। ये हमने मिरर लगा दिया, लगा दिया मिरर, तो एल तो ऐसे आएगा, ऐसा एल किसमें है, सभी में ऐसा है। उसका ई ऐसा आएगा, ऐसा ई, ऐसा एल आया, ई इस प्रकार आएगा। इस प्रकार से ई किसमें है, इस प्रकार से ई केवल इसमें नहीं है, ये तो गलत हो गया, इसमें और इसमें भी नहीं है, ये भी गलत हो गया, ये और ये अभी बाकी है। अगला आ रहा है यू, तो यू तो ऐसे ही आएगा। अगला आ रहा है क्यू, जो क्यू आएगा वो ऐसे आएगा, तो क्यू आपका इस प्रकार आना चाहिए। तो क्यू ऐसा किसमें दिया है, इसमें दिया है आपका सी ऑप्शन में। तो भैया क्या आंसर आना चाहिए, तो आपका C option is the right answer, C, क्योंकि जो क्यू है इस प्रकार का इसमें दिया है। अगला सवाल, अगला सवाल है बच्चा वेन डायग्राम का, जल्दी से करते हैं। वेन डायग्राम में क्या कह रहा है, नेपाल, एशिया, काठमांडू। तो अब आपको पता होना चाहिए कौन किसके अंदर आता है, बेटा नॉलेज होनी चाहिए, नॉलेज। जल्दी से आंसर बताओ, इसकी नॉलेज होनी चाहिए बस। यहां पे दिया है नेपाल, एशिया, काठमांडू। तो भैया काठमांडू किसके अंदर आता है, ये जो काठमांडू है, तो भैया जो काठमांडू है, काठमांडू, ये काठमांडू किसके अंदर आएगा, नेपाल के अंदर आएगा। और भैया जो नेपाल है वो आपका किसके अंदर आएगा, एशिया के अंदर आएगा। तो भैया कौन सा आंसर होना चाहिए, third, third option is the right answer. बेटा नॉलेज होनी चाहिए, अगर इस क्वेश्चन में आपको नॉलेज है तो बच्चा आप कर पाओगे, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप नहीं कर पाओगे, ध्यान रखना। अगला सवाल बच्चा जल्दी से अगला सवाल देखते हैं। भैया ये है सिलोलिज्म का क्वेश्चन, किसका क्वेश्चन है, सिलोलिज्म। तो अब इसको जल्दी से निपटाएंगे। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है सम गन आर स्पाइडर, ये गन है और कुछ गन क्या है बच्चा, स्पाइडर है, स्पाइडर, स्पाइडर, और some spider are farmer, okay, some spider are farmers, क्या रखा है। अब इन्होंने पहला पूछा सम गन आर फार्मर, क्या कुछ गन फार्मर है ना, गन अलग है फार्मर अलग है, दोनों अलग अलग है। ये क्लास में समझाया था कि जब दो अलग अलग होते हैं हम कुछ नहीं बता सकते, can not determine. Some farmer are gun, भैया कुछ फार्मर गन है, ये भी नहीं बता सकते, कैन नॉट डिटरमाइन। तो आंसर आएगा neither first nor conclusion second follow, ना पहला ना दूसरा, दोनों में से कोई भी ट्रू नहीं है, क्योंकि बच्चा फार्मर गन की बात कर रहा है, फार्मर अलग है गन अलग है, फार्मर गन के बीच में हमारे पास कोई जानकारी नहीं, तो आंसर आएगा neither first nor conclusion second. अगला सवाल, ओहो फिर से सिलोलिज्म का है, तो भैया इसको देखें, ऑल चिल्ड्रन आर क्रो, सारे के सारे जो चिल्ड्रन है आपके चिल्ड्रन, सारे के सारे चिल्ड्रन क्या है बच्चा, क्रो है, क्रो, ओके। और ऑल कैट आर क्रो, सारी की सारी बिल्ली भी क्या है, क्रो है। पहला सवाल, सम कैट आर चिल्ड्रन, भैया कैट अलग है चिल्ड्रन अलग है, कुछ नहीं बता सकते, कैन नॉट डिटरमाइन, क्योंकि कैट और चिल्ड्रन दोनों अलग अलग हैं। नो कैट इज चिल्ड्रन, भैया हमको पत, नो कैट इज चिल्ड्रन, अब भैया यहां भी कैन नॉट डिटरमाइन, लेकिन अब यहां आंसर आएगा फोर्थ, आइदर। अगर आपने क्लासेस अटेंड करी होंगी, बेसिक पढ़ा है क्लास के अंदर, तो बच्चा ये मैंने पढ़ाया था यहां पे आइदर और बनेगा। आइदर और क्यों बना? क्योंकि बेटा सब्जेक्ट सेम है, कैट कैट चिल्ड्रन चिल्ड्रन, दोनों का आंसर सीडी, और एक की शुरुआत पॉजिटिव है सम और एक की नेगेटिव है नो। तो आइदर और की कंडीशन क्लास में पढ़ाई थी, तो बच्चा आज की क्लास में इतना ही करेंगे। तो बच्चा अब आप लोगों को कमेंट करके बताना है, जब क्लास खत्म हो जाएगी ऑफलाइन कमेंट करके बताना है कि आपने कितना स्कोर किया मेरे दोस्त, 25 में से कितने क्वेश्चन आपने खुद से सही करे, ठीक है, मेरे साथ साथ किए लेकिन खुद से सोचा, तो ये आपको अब ऑफलाइन कमेंट करके बताना है। आज की क्लास में इतना ही करेंगे। और सभी बच्चे ध्यान रखना कि भैया सभी बच्चों को एक काम करना है। क्या काम करना है सभी बच्चों को जल्दी से एक बार फिर से बता देता हूं कि भैया जी सभी बच्चों को एग्जामपुर की ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड करना है, क्योंकि यहां पे आपको मिलती है फ्री पीडीएफ और बेटा फ्री क्विज, ये सभी बच्चों को डाउनलोड करना है। तो बच्चा कमेंट करके जरूर बताइएगा कितना स्कोर किया। सभी को जय हिंद, जय भारत, जय एग्जामपुर। Thank you.